नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सभी का स्वागत है। हम जब भी बात करेंगे जनता के मुद्दों की बात करें, चाहे वो कोई नेता हो या कोई मंत्री हो, तो इस समय हमारे साथ बड़े ही वरिष्ठ नेता भारतीय जनता party के Sunil Sharma ji, जो कि जनरल सेक्रेटरी भी, हम जनता के सवाल इनसे पूछेंगे। और उससे भी बड़ी बात, लगातार आतंकी प्रयास कर रहे हैं किस तरह से जम्मू कश्मीर को दहलाया जाए। अगर बात करें राजौरी के ढांगरी इलाके की, पुंछ भीमर गली की बात करें, अगर बात करें केसरी जंगल राजौरी की, किस तरह से इन आतंकियों ने अपनी नापाक कोशिश को अंजाम दिया, जिसके चलते हमने अपने कई वीर जवानों को खोया है, एक बड़ा नुकसान देश का। और अगर दो दिन पहले की बात करें, दीपू कुमार जो रोजी रोटी कमाने के लिए घाटी में गया था अपने परिवार का गुजारा करने के लिए, उसे भी इन कायर आतंकियों ने नहीं छोड़ा। पर लगातार भारत सरकार प्रयास कर रही है कि इनको नस्तो नाबूद किया जाए। पर जिस तरह से जी ट्वेंटी की अगर बात करें तो एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ जिसे बड़ी शांतिपूर्वक और सफलता के साथ कामयाबी के तौर पर यानी उसे सफल भी बनाया गया, जिसे श्रेय जाता है हमारे सुरक्षा बलों को, जम्मू कश्मीर के ये कहेंगे पुलिस को और कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन को। पर उसी के चलते जी ट्वेंटी खत्म होते ही दीपू कुमार की हत्या, आखिर क्या चल क्या रहा, आखिर कब पूरी तरह से इन्हें नस्तो नाबूद किया जाएगा। इस समय हमारे साथ जुड़ चुके हैं Sunil Sharma ji, जो कि इनसे बात करेंगे। अ, सुनील जी, आखिर कब पूरी तरह से अंकुश लगेगा इन आतंकवादी को? क्या कहेंगे, जी ट्वेंटी से पहले हरकत की और जी ट्वेंटी के बाद हरकत की, बीच में मौका नहीं मिला इन्होंने कायर हरकत को करने का, तो क्या कहेंगे आप?
बेसिकली जब से पाकिस्तान बना हुआ है तब से उस देश के साथ दुश्मनी चल रही है। कई युद्ध हुए, पैंसठ का हुआ, सेवेंटी वन का हुआ, नाइन्टी नाइन का हुआ, और भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष बहुत सारी घटनाएं ऐसे घटी है। लेकिन जो नाइन्टीज़ के दशक से आतंकवाद चल रहा है, जिसमें हमारे, आ, मैं कहता हूँ कि हज़ारों लोग शहीद हुए, कहीं न कहीं उसका इम्पैक्ट, उसका इफ़ेक्ट जो था वो जम्मू कश्मीर की आम जनता पे पड़ता था, लॉ एंड ऑर्डर पे पड़ता था। आतंकवादी यहाँ पे हावी होते थे, वो बंद की काल देते थे, वो पत्थरबाजी करते थे, सुरक्षा बलों पर आ, मतलब दबाव बनाने की कोशिश करते थे, या जहाँ उनको मर्जी आए वो घटना को अंजाम देते थे। उसके बाद उनको कोई पूछने वाला नहीं था, उनका जो सपोर्ट स्ट्रक्चर होता था उसको कोई पूछने वाला नहीं था। तो 2019 5 अगस्त के बाद इन सारी चीज़ों पर अंकुश लगाने की कोशिश की गई। आपने देखा होगा जितना भी इस टेररिज्म का सपोर्ट स्ट्रक्चर था उसको पर अंकुश लगाने की कोशिश की गई। काफ़ी लोगों को जेल पहुंचाया गया, काफ़ी लोगों को सज़ा हो गई है। जो लोग बोलबाला इसका गाते थे आतंकवाद का, उनको भी उन्हीं की भाषा में जवाब दिया जाता है, चाहे जेल पहुंचाया जा रहा है, चाहे उनको सज़ा दी जा रही है। इस पूरे स्ट्रक्चर को नष्ट करने के लिए हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी एजेंसीज लगी हुई है। और जहाँ तक आतंकवादी की बात है, आतंकवादी को भी ठिकाने लगाया गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस प्रकार से खुले आम साउथ कश्मीर में, नॉर्थ कश्मीर में, सेंट्रल कश्मीर हाँ नहीं, आतंकवादी जो घटना है उस पर काफ़ी, लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि आतंकवाद टोटल ख़त्म हो चुका है, उसमें टाइम लगता है, ये ओवरनाइट ख़त्म होने वाली चीज़ नहीं है।
बाजार बंद रहते थे, पथराव होते थे, वो चीज़ें काफ़ी बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन ये ज़रूर है कि बौखलाहट है पाकिस्तान को, जिस प्रकार से लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन यहाँ पे ठीक हुई है, उससे वो बौखलाया हुआ हुआ है। और इस प्रकार के आ, मतलब आ, जिसे हम कहेंगे कि कायराना हरकतें करके वो दोबारा से आतंकवाद को रीएस्टेब्लिश करना चाहता है, जो उसका ख्वाब है।
बिल्कुल
जहाँ तक दीपू कुमार की बात है, एक बिल्कुल गरीब घर से मजदूरी करने गया हुआ था। आप मुझे बताएं, ये कौन सी बड़ी बहादुरी है, ये कौन सी वीरता है, एक मजदूर को आप जाके वहाँ पे मारोगे?
बिल्कुल जी मार देते, बिल्कुल
मुझे लगता है कि ये बौखलाहट के अलावा कुछ नहीं है। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा रश्मि जी, आप इतनी देर से कवर कर रहे हैं जम्मू कश्मीर की सिचुएशन को, आप देख लीजिए, आप कंपेयर कर लीजिए प्रीवियस टाइम को भी और आज के भी, आतंकवादियों को उनके बिलों तक पहुंचाया गया है, या यकीन मानिए कि एक एक आतंकवादी को कब्र तक पहुंचाया जाएगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
इस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का, और पूरा मनोबल बढ़ाने के लिए हमारा गृह मंत्रालय इनके पीछे खड़ा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आतंकवादी नहीं, आतंकवाद को सपोर्ट करने वाला जितना भी यहाँ पे स्ट्रक्चर है उसको ख़त्म करने के लिए लगे हुए हैं।
समर्थन कर समर्थ, बिल्कुल
जहाँ तक बात आती है ढांगरी की, जहाँ तक बात आती है पुंछ की, ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी एक कंस्पायरेसी है कि जम्मू के संभाग में इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम देके कम्युनल क्लेशेस कराए जाएं, बाकी चीज़ें कराए जाएं।
बिल्कुल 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 क्योंकि आज भी आज भी अगर बात करें तो एलओसी पुंछ में 10 से 12 केजी आईईडी मिली और भी हथियार बरामद हुए, घुसपैठियों को भी पकड़ा, आतंकियों को भी कुछ हिरासत में लिया है। यानी लगातार ये प्रयास जारी है और हमारी सुरक्षा बल हम कहेंगे पूरी तरह से सक्षम है इन्हें मुंह तोड़ जवाब देने के लिए।
हाँ, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमें अप्रिशिएट करना चाहिए अपनी सुरक्षा बलों को, जिस प्रकार से इन्होंने आतंकवाद को नकेल कसी हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल, और जम्मू कश्मीर बिल्कुल
ये ठीक है कि अभी कुछ और टाइम लगेगा, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि ये आतंकवाद डिसाइसिव मोड पे है, आतंकवाद को डिसाइसिव मोड पे पहुंचा है।
खत्म होगा आने वाले समय में।
जब तक ये हमारा पड़ोसी देश वहाँ पे है, हालांकि वो भी तहस नहस हो चुका है, सोशली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, मिलिट्री तहस नहस हो चुका है, लेकिन जब तक थोड़ी सांस बची है उसको, वो इस प्रकार की अंजाम घटनाओं को अंजाम देता रहेगा।
जी बिल्कुल, बर्बादी की तरफ है, पर फिर भी हरकतों से बाज नहीं
लेकिन यहाँ पर भी जिस प्रकार से हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस लगी हुई है, हमारे अंदर कुछ ऐसे ब्लैक शीप्स हैं, स्पॉन्सर्ड आतंकवादी संगठनों के कुछ स्पॉन्सर्ड लोग हैं जो उनको स्पेस दे रहे हैं, अन्यथा पूरी तरीके से यहाँ पे खाली कर चुके हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
जब तक ये स्पॉन्सर्ड लोग, वाइट कॉलर लोग जो हमारे समाज में बड़े इज्जतदार तरीके से रह रहे हैं, जिनको संरक्षण, बौद्धिक संरक्षण कुछ नेताओं का है, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ का है, वाहवेला खड़ा कर देते हैं, हंगामा खड़ा कर देते हैं।
बिल्कुल
ऐसे लोगों को जब नकेल कसी जाती है तो जब तक नहीं इस पूरे स्ट्रक्चर को सफाया किया जाएगा तब तक मुझे लगता है कि इस प्रकार की घटनाएं घट रही है और वो दिन दूर नहीं जब यहाँ पे दोबारा से शांति उस प्रकार की दिखे।
जब नस्तो नाबाद तो फिर दोबारा से नॉर्मलसी नॉर्मलसी का जो नारा पूरी तरह से होगी।
डेफिनेटली, डेफिनेटली, डेफिनेटली।
अभी हुई नहीं क्योंकि आज भी पीडीपी ने प्रदर्शन किया, उन्होंने कहा कि भाजपा बड़े बड़े दावे करती है, नॉर्मलसी है नॉर्मलसी, आज उन्होंने प्रदर्शन निकाला था। तो कह रहे हैं फिर दीपू कुमार की टारगेट किलिंग कैसे हुई?
देखिए, इसको तो मैं दुर्भाग्यपूर्ण ठहराऊंगा और उनके प्रति पूरी आ, मतलब हमदर्दी है हमारे उनके परिवार के प्रति भी, और हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी कल वहाँ स्पॉट पे भी पहुँचे थे।
बिल्कुल, परि, गरीब परिवार की, बिल्कुल बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी आ, हर उस शहीद के साथ है, हर उस शहीद परिवार के साथ है जो अपना सब कुछ न्यौछावर इस धरती के लिए कर रहा है। पीडीपी के पास कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है कि वो कहे कि भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है। ये देश को नहीं पूरी दुनिया को पता है कि भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है और पीडीपी की कोई सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। पीडीपी एक, मुझे लगता है कि ये भी एक सेमी अलगाववाद पार्टी है जिन्होंने अपना ये रुख अभी अलगाववाद की तरफ करके लोगों को गुमराह करने की एक नई मुहिम शुरू कर दी है। उनको लगता है कि दोबारा से कश्मीर में ज़बरदस्ती के वो सेंटीमेंट्स उभार करके उनको कोई प्लेस मिलेगी, स्थान मिलेगा, उनको लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है। मैं मैडम महबूबा मुफ्ती को सलाह देना चाहूँगा, अगर वो सुधरे, संभले, आज भी टाइम है, वो संभल जाए। न उनकी पार्टी रही है, न उनका कोई काडर रहा है, न उनका कोई वर्कर रहा है, न उनका कोई उनके साथ कोई लीडर रहा है। वो अकेली आ, निकल पड़ी हैं दोबारा से आ, कश्मीर को रक्त रंजित करने के लिए। ये उनकी गलतफहमी है। बहुत सशक्त सरकार है, बहुत मजबूत सरकार है। मुझे लगता है कि उनको ऐसी हरकतों से बाज आना चाहिए और अगर अपनी पार्टी को वो एक जिसे हम कहते हैं main main stream political party, उसकी कोई सार्थकता वो बढ़ाना चाहती हैं तो लोगों के डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ की बात करें, लोगों की हितकारी बात करें। कभी मैडम महबूबा मुफ्ती के नाम से कभी ये मुंह से सुना आपने, यहाँ पे पुल की ज़रूरत है, यहाँ पे सड़क की ज़रूरत है, यहाँ पे बस स्टैंड की ज़रूरत है, यहाँ पे कहीं पे भी नहीं। जब देखो तब वो कोई न कोई इस प्रकार के शगुफे डालने की कोशिश करती है जिससे उसको टीआरपी मिले, जिससे उसको हाइप मिले। उनका मुझे लगता है कि मैडम महबूबा मुफ्ती के साथ जितने भी उनके वालिद साहब ने लोग जुड़ाए थे, सब एक एक करके छोड़ गए हैं, उसकी इस पॉलिसी को रिजेक्ट कर दिया है। अब शहर में, गांव में जो इस प्रकार के अराष्ट्रीय तत्व हैं, उनको लग रहा है कि मैडम महबूबा मुफ्ती हमें संरक्षण देगी, वो उसके साथ चल रहे हैं। अन्यथा कोई भी ऐसा जो कोई क्रेडिबल, जो कोई पोटेंशियल वाला व्यक्ति हो जो मैडम के साथ चलता है।
आपने पूरी तैयारी की है घाटी में कमल खिलाने की। सुनील शर्मा आज हर बच्चे बच्चे की जुबान पर हैं। आपने अलग ही अपना एक वर्चस्व बनाया वहाँ पर। कितने कमल खिल जाएंगे सर?
रश्मि जी, आप मेरी बात को नोट कर लीजिएगा।
भारतीय जनता पार्टी पहली बार, मैं बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कह रहा हूँ, बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि इस बार कमल कश्मीर में खिलेगा, खाता खुलेगा।
बिल्कुल, और ऑन ऑन कैमरा कह रहे हो।
और ये जो दिख रहे हैं ये नेशनल कॉन्फ्रेंस, ये पीडीपी, मुझे लगता है कि दो डिजिट्स क्रॉस नहीं कर पाएंगे। ये मैं बड़े दावे के साथ, दावे के साथ कहता हूँ, दावे के साथ कहता हूँ, कोई इनके साथ नहीं है, पब्लिक इनके साथ नहीं है।
ये आपने दावे के साथ किया है कि बड़ा कॉन्फिडेंट है सर आप तो।
आ, ये जम्मू में आके भी आ, यहाँ पे जम्मू जम्मू की बात करके यहाँ पे चाहते हैं कि भाई बीजेपी का जिस प्रकार से यहाँ पे वर्चस्व,
बिल्कुल, क्योंकि फारूक अब्दुल्ला साहब ने भी कहा कि इस बार हमदर्दी दिखाई है कि कश्मीर जम्मू में क्यों नहीं हुआ जी ट्वेंटी का जो समिट हुआ है, कश्मीर में क्यों हुआ, कहीं ना कहीं भेदभाव आज उन्हें दिख रहा है।
यहाँ पे आगे उन्होंने कहा कि जम्मू में क्यों नहीं हुआ, वहाँ पे कहा कि भाई कश्मीर में हुआ तो अच्छा हुआ।
जी जी, मतलब दो दो
मेरे कहने का मतलब है कि ये दोहरे मापदंड इनके हैं। ये देखिए, ये आ, लोग जो हैं ये मुजरिम हैं। फारूक अब्दुल्ला साहब कल्प्रिट है, एक मुजरिम है और एक प्रूव्ड केस है उनके ऊपर, जेकेसीए का 40 करोड़ का। उनके पास कौन सी मॉरल अथॉरिटी है, मुझे बताइए, उनके पास कौन सी नैतिकता है कि वो कह सकते हैं। उन्होंने तो इस जम्मू कश्मीर को यहाँ तक धकेला है, इस हालत में जम्मू कश्मीर को उन्होंने किया लाया है। तीन पीढ़ियों ने, तीन खान पीढ़ियाँ उनकी और दूसरे ख़ानदान की दो पीढ़ियाँ, इन दो परिवारों की इन तीन पीढ़ियों ने जम्मू कश्मीर को लूटा, जम्मू कश्मीर को अपनी जागीर समझा था। आज लोगों ने इनको रिजेक्ट कर दिया और मैं दावे के साथ कहता हूँ दो डिजिट क्रॉस करना इनके लिए मुश्किल हो जाएगा। और यकीन रखिए, भारतीय जनता पार्टी कश्मीर में कमल खिलाएगी, भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी।
तो कश्मीर में तो खिलाएगी, जम्मू का क्या करें ये बताइए। जम्मू के बड़े सारे मुद्दे हैं सर। सबसे बड़ा मुद्दा जो है बर्निंग इशू है डेली वेजर्स का, हमारा होम गार्ड्स का है हमारा। और उससे भी बड़ा मुद्दा अगर बात करें ना, आप तो घाटी में जाते हैं, आपने तो पूरी तैयारी कर रही है। सुनील शर्मा जी को आज बच्चा बच्चा जानता है, कहीं ना कहीं आपने वहाँ के दिलों, लोगों के दिलों जीते हैं, ये साफ तौर पर सामने दिखता है। पर सवाल बड़ा कि फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज, अगर ये घोटाला सर पर्दाफाश होगा तो मदर ऑफ ऑल स्कीम जिसे कहते हैं ना, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट, बड़े बड़े पार्टियों के नेता चेहरे बेनकाब होंगे, तो विलंब क्यों हो रहा है?
देखिए, कुछ जो ऑफिशियल बातें हैं, जो आधिकारिक बातें हैं, मुझे उनकी जानकारी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि क्योंकि आ, मैं रिप्रेजेंट नहीं करता हूँ सरकार को।
डेली वेजर की जानकारी है
हम एक पुल के रूप में, ब्रिज के रूप में एक माध्यम बनते हैं। जहाँ तक बात आती है मुद्दों की, जिस प्रकार से आपने बात कही जम्मू का क्या करोगे, मैं आपको कहूँगा कि एक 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 मुद्दे को रिजॉल्व किया जाएगा।
<laughs> जम्मू के लिए भी बता दीजिए सर।
देखिए, इनकी उम्मीदें हमसे हैं, डेली वेजर्स की उम्मीदें हैं, रहबरे खेल की है, रहबरे तालीम की है, रहबरे जंगलात की है, रहबरे ज़रात की है, होम गार्ड्स, इनको पता है जो भी समस्या हमारी वो हल करेगी तो बीजेपी ही करेगी।
डेली वेजर, बिल्कुल बिल्कुल वही, क्योंकि बी डब्ल्यू जंगलात की है, होम गार्ड्स की है, होम गार्ड्स की, बिल्कुल।
ये ठीक है, बच्चा भी माँ के सामने रोता है लेकिन माँ से ही उसको उम्मीद है। हम भी उसी प्रकार से इस बात को मानते हैं कि इनको हमसे उम्मीद है, इनको हमसे कोई घृणा नहीं है।
बिल्कुल, क्योंकि उम्मीद दिलाई थी तो तभी उम्मीद है ना सर।
ये यकीन मानिए, मैं दावे के साथ कहता हूँ, यकीन मानिए। अभी ये ये भी इंतज़ार कर रहे हैं, हम भी इंतज़ार कर रहे हैं, जिस दिन हमारी सरकार आएगी, पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, एक एक इशू को रिजॉल्व किया जाएगा, इसमें कोई शक नहीं।
देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा था ललकार रैली में कि हमारी अगर केंद्र में सरकार आएगी तो सबसे पहले हम डेली वेजर्स के मसले को हल करेंगे। तो फिर 2014 की ललकार रैली में प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री जी ने कहा था, कोई दोहराए नहीं इसमें उन्होंने कहा था कि फिर आज वही उम्मीद सर,
कौन से, कौन सी ललकार ले मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा। डेली वेजर्स का काफ़ी हद तक इशू रिजॉल्व किया है। आप यकीन माने रश्मि जी, डेली वेजर्स का कोई आ, खाता नहीं था। डेली वेजर्स को एक रेगुलेट किया है, इनका हेड रखा है, इनकी सैलरी रखी है, इनकी अटेंडेंस रखी है, इनकी सैलरी बढ़ाई है। लेकिन जो इनकी सैलरी है इससे अभी हम भी संतुष्ट नहीं, तो ये कैसे संतुष्ट होंगे इस महंगाई के दौर में, इस महंगाई के दौर में।
बिल्कुल सत्तर सत्तर महीने की पेंडिंग भी है सर।
लेकिन कहीं ना कहीं हमारी एलजी एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी केंद्र की सरकार चिंतित है डेली वेजर्स के लिए। लेकिन इसके अतिरिक्त बाकी भी जम्मू के बहुत मुद्दे हैं जिनको आपको उछालना चाहिए। आप ये बता सकते हैं कि जम्मू कश्मीर के हर घर के हर व्यक्ति को आयुष्मान भारत के कार्ड से कितना लाभ आज हो रहा है।
सर वो वो जनता के पास है, उन्हें बताने की ज़रूरत है, हमारे पास भी है, वो तो हर एक व्यक्ति के पास है, ये बताने की ज़रूरत थोड़ी ना है सर।
आज आप, आज आप, आज आप नहीं, आप आज आप नहीं नहीं बताने की आवश्यकता है,
नहीं, जनता के पैसा तो बताने की ज़रूरत कहाँ से हुई, हमारे पास है, हमने बताया भी, आप बार बार उसी चीज़ को थोड़ी रिपीट करेंगे।
बताने की ज़रूरत।
जो अच्छे कार्य किए वो जनता को पता है, अब जो रह गए उस पर भी फोकस करना ज़रूरी है ना सर।
आप आप देख लीजिए, मैं जम्मू के लोगों की बात कर रहा हूँ जो बेचारे आपको बताना चाहते हैं कि भाई हम खुश हैं, जिनको इलाज मुफ्त हो रहा है, जिनको राशन मुफ्त मिल रहा है। आप छोटी बात कर रहे हैं, पिछले काफ़ी समय से नहीं राशन मुफ्त मिल रहा है, राशन मुफ्त मिल रहा है।
अब काफ़ी देर से बंद हो चुका है, अभी भी अभी अभी भी जा रहे लोग जो राशन, जो राशन कार्ड होल्डर ना, अभी उन्हें राशन नहीं।
वो अलग चीज़ है किसी स्टोर पे अवेलेबिलिटी नहीं होगी, बट राशन सरकार की तरफ से मुफ्त मिल रहा है। आपकी कई योजनाएं जो आ, लोग वहाँ से चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि भाई काश हमारे ये कैमरे वाला हमारे पास आता, हम उसको कहते कि हम बीजेपी को क्यों वोट देंगे, हम मोदी जी को क्यों जिताएंगे। लेकिन आप भी थोड़ा सा ना बाइस्ड चलते हैं, आप उन लोगों के पास नहीं जा रहे हैं जो
नहीं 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 सर, ये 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 गलत है सुनील शर्मा सर, यहाँ पर आप आप, आप बायस आप हो रहे हैं। हमने सिर्फ यही थोड़ी जो सही में होता है डेवलपमेंट हो रही है वो हम हर जगह एम्स बन रहा वो भी वहाँ जाकर बताया, फ्लाईओवर बन रहा नहीं हम सारा बताते हैं।
नहीं आपने, मैं कहता हूँ
पर पर एक चीज़ है, आपने शायद हमारी न्यूज़ नहीं देखी, आप खास न्यूज़ें देखते होंगे, वो हम नहीं कह सकते सुनील सर। पर हाँ, जो जनता के मुद्दे हैं उसे भी उजागर करना है। हम अच्छे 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 दिखाते रहेंगे तो लोग हमें कहेंगे हम बायस मीडिया हैं।
अब रश्मि जी, रश्मि जी अब आपके पास थोड़े मुद्दे बचे हैं जनता के, मतलब डेली वेजर्स का एक इशू है, फायर एंड इमरजेंसी का है, रेवरे खेल रेवरे जंगलात, इतने कोई इश्यूज भी नहीं बचे हैं।
वही वही कह रहे हैं हम।
लेकिन ये भी मैं कह रहा हूँ, आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ कि उन लोगों को भी संतुष्ट करेगी ये सरकार और वो भी खुश होंगे। फिर आपके पास
हाँ, हम तो हम तो वही कहेंगे, हमारा तो बच्चा नहीं डेली वेजर ना हमने डेली वेजर लगना, हम तो जनता के सवाल पूछेंगे, फिर बाईस कहाँ से हुआ सुनील सर? ये ये गलत बात आज क्योंकि आपने हमारी पत्रकारिता पर सवाल उठाया।
मैंने नहीं नहीं, मैं वो बाइस नहीं बोला।
नहीं, आपने पता, क्योंकि आप लोग नेता, हमारा काम है आपसे सवाल पूछना।
नहीं नहीं, मैं वो वो बाइस नहीं बोला।
नहीं नहीं,
मैं कह रहा हूँ लोग इंतजार कर रहे हैं कि रश्मि जी हमारे पास भी है, हम कुछ कहेंगे, उनके उनके पास जाना चाहिए।
बिल्कुल जी, जो बुलाते हैं हम जाते हैं, हमें हमें जहाँ हम घर अगर नहीं भी जाएंगे, हम लोगों को ऐसे अपने माध्यम से बता देते हैं कि नरेंद्र मोदी जी ने क्या क्या सोचा है।
चलिए, अगर आपको इस बात से बुरा लगा, मैं ये शब्द वापस लेता हूँ उस एंगल से।
नहीं, बाईस बाईस हमारे लिए तो एटलीस्ट ना कहिए। हमने हमने ये ये हमारे शब्दावली हमें है ही नहीं कि बाईस कौन है। हमारा काम है पत्रकारिता करना, ईमानदारी से करना। अगर हम आपके पास आते हैं, रविंद्र रैना जी के पास आते हैं, या हम डॉक्टर जितेंद्र सिंह सवाल पूछेंगे, अपने परिवार के नहीं पूछेंगे सर।
मैंने उस एंगल से नहीं कहा, मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग इंतज़ार में हैं, कोई मीडिया वाला।
बिल्कुल बताइए, हम जाके पूछते हैं सर, हम कौन सा रुक रहे हैं।
मैंने आप पे कोई क्वेश्चन, मैंने आपकी क्रेडिबिलिटी पे कोई भी शक नहीं उठा वो किया है।
आपने बाईस शब्द यूज किया ना सुनील शर्मा सर, ये गलत है।
मैंने वापस लिया ना बाइस्ड लफ्ज़, बट मैं मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा, बाइस्ड लफ्ज़ को वापस लेके मैं आपसे निवेदन करूँगा, प्रार्थना करूँगा, आप गांव में, आप कहीं ऐसी बस्ती में जाएं जहाँ पे लोग कह रहे हैं भाई हमारे पास आओ, हम बताएंगे बीजेपी को क्यों वोट देंगे, क्योंकि उनकी जितनी समस्याएं थी, विशेषकर राशन की समस्या थी, विशेषकर सेहत की समस्या थी, उनकी
बिल्कुल वापस ले लिए ना, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल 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 सर, लाडली स्कीम की बात करें, आयुष्मान कार्ड की बात करें, हम भली भांति जनता तक वो चीज़ें लाते हैं जो वाकई प्रधानमंत्री जी ने ये सोचा कि लोग सोचते हैं कि बेटियां बोझ हैं, गरीब लोग ये सोचते हैं आने वाले समय में बच्चियों की पढ़ाई कैसे करेंगे, एक अहम योगदान है लाडली स्कीम के माध्यम से लाया। और कई सारे हमारे एम्स की बात करें, पहला नॉर्थ इंडिया का ऐसा हॉस्पिटल बनने जा रहा है जहाँ पर एयर एम्बुलेंस, लिफ्ट एम्बुलेंस होगी, और बहुत बढ़िया काम किया है, कोई दुराहे नहीं है। पर जो मुद्दे हैं हम, क्योंकि जनता को विश्वास है भाजपा से, डेली वेजर को
मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, डेली वेजर्स या डेली वेजर्स के अतिरिक्त चाहे फायर एंड इमरजेंसी का है, चाहे रेवरे जंगलात का है, इनके इशू भी रिजॉल्व होंगे, डेफिनेटली होंगे।
जी जरूर होगा। क्या बात है। चलिए जी, धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये थे सुनील शर्मा सर। साफ तौर पर ऑन कैमरा कहा कि इस बार कश्मीर में कमल खुलकर खिलेगा, ये ऑन कैमरा बड़े कॉन्फिडेंटली कहा है। और हमने जम्मू के मुद्दों की भी बात करी, खासकर सुनील शर्मा जी ने कहा कि लोग तभी उन्हीं पर गुस्सा करते हैं जो अपने होते हैं, अपनों पे विश्वास होता है। तो जनता को भी पता, चाहे डेली वेजर्स की बात करें, होमगार्ड्स की बात करें, high fire and emergency service की बात करें, रहबरे जंगलात की बात करें, रहबरे खेल की बात करें, तो उन्हें कहीं ना कहीं भाजपा पर विश्वास है, तभी उनका गुस्सा फूटता है। तो अपनों पर ही गुस्सा फूटता है। और उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें भी पता है कि आने वाले समय में भाजपा एकमात्र ऐसी पार्टी जो जनता के हर मुद्दे को जल्द ही उनको रिजॉल्व करेगी। चलिए देखते हैं आने वाले समय में कितनी जल्दी सबसे ज़्यादा बर्निंग इशू है डेली वेजर का, इकसठ हज़ार परिवारों की रोजी रोटी का, कितनी जल्दी भाजपा इस पर अमले जामा पहनाती है। चलो आने वाला समय बताएगा। फिर अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।